नमस्कार केम जो बदा में जावा वर्साद पानी केम जे कारकम में हमारे साथ उपस्तित गुजरात के मुख्य मंत्री स्रीमान विजे भाई रुपानी जी उपमुक्य मंत्री स्री नितिन भाई केंदर में मंत्री परिशत के मेरे साथी स्री पुर्शतम रुपाला जी स्री मंसुप भाई मानविया जी बहन अनुप्रिया पतेल जी लोगसभा में संसद में मेरे साथी और गुजरात प्रजेश भारतिय जरता पार्टी का अध्यक्ष, स्रिमान सी आर पाटिल जी, गुजरात सरकार के सभी मंत्रिगण, यहाँ उपस्तित सभी सहयोगी सांसत साथी, गुजरात के विधायगण, सरदार धाम के सभी ट्रस्टी, मेरे मित्र बायश्री गाग्जी भाई, ट्रस्ट के सभी सम्मानित सदचेगण, इस पवित्र कारे को आगे बढ़ाने में अपने योगदान देने वाले सभी साथी, भाई और बहनों, किसी भी शुब काम से पहले, हमारे यहाँ गनेश पूजन की परंपरा है, और सवभाग्य से सर्दार धाम भवन का स्री गनेश ही ही गनेश पूजन के पवित्र त्योहवार के अवसर पर हो रहा है, कल स्री गनेश चतुर्थी थी और अभी पुरा देश गनेशोत्सम मना रहा है, मैं आप सभी को गनेश चतुर्थी की और गनेशोत्सम की हार्दिक बधाई देता हूँ, आज रुशी पंचमी भी है, भारत तो रुशी परंपरा का देश है, रुश्यों के ज्ञान, विज्ञान और दर्शन से हमारी पहचान रही है, हम उस विरासत को आगे बढ़ाएं, हमारे वैज्ञानिक, हमारे चिंतक, पूरी मानावता का मारदर्शन करें, इसी भावना में हम पले भड़े हैं, इसी भावना के साथ रुशी पंचमी की भी आपको हारदिक शुब कामना आएं, रुशी मुनियों की परंपरा हमें बहतर मनुष्य बनने की उर्जा देती हैं, इसी भावना के साथ पर्युशन पर्व के बाद जैन परंपरा में हम शमावानी दिवस मनाते हैं, मिच्चा में दुक्डम करते हैं, मेरी तरब से भी आपको देश के सभी नागरिकों को मिच्चा में दुक्डम, ये ऐसा पर्व है ऐसी परंपरा है अपनी गलतियों को स्विकार करना उनका शोधन करना और बहतर करने का संकल्प लेना ये हमारे जीवन का हिस्सा होना चाहिए मैं सभी देशवाश्यों को और सभी भाईयों बहनों को इस पवित्र पर्व की भी अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं और भगवान महावीर के स्री चरणों में नमन करता हूं मैं हमारे प्रेणा स्रोत लोह पुरुष सरदार सहाब के चर्णों में भी प्रणाम करता हूँ उन्हें अपनी स्रधांजली अर्पित करता हूँ मैं सरदार धाम टरस्ट से जुडे सभी सदस्यों को भी बदाई देता हूँ जिनोंने अपने समर्पन से सेवा के इस अदबूत प्रकल्प को आकार दिया है आप सभी का समर्पन आपका सेवा संकल्प अपने आप में एक उधारन है आपके प्रयासों से आज सरदार धाम के इस भव्य भवन के लोकारपन के साथ ही फेज टू कन्या छात्राले का भूमी पुजन भी हुआ है State of Art Building आधुनिक संसाधनों से युक्त कन्या छात्राले आधुनिक लाइबरेरी ये सभी व्यवस्ता हैं अनेकों युवाओं को शसक्त करेगी एक और अब Entrepreneur Development Center के जरिये गुजरात की समुरुद्ध व्यापारिक पहचान को मजबूत कर रहे हैं तो वही Civil Service Center के जरिये उन युवाओं को नई दिशा मिल रही हैं जो Civil Services में या Defense और Judicial Services में जाना चाहते हैं पाटिदार समायत के युवाओं के साथ साथ गरीबों और विशेशकर महिलाओं के ससक्तिकरपवर आपका जो जो जोर हैं वो वाकई सरानिया हैं होस्टेल की सुविधा भी कितनी ही बेटियों को आगे आने में मदद करेगी मुझे पूरा भरोसा है कि सरदार धाम न केवल देश के भविश्य निर्मान का एक अधिश्ठान बनेगा बलकि आने वाली पीडियों को सरदार साथ के आदर्सों को जीने की प्रिना भी देगा बहुरा एक बात भी कहना चाहूँगा आज हम आजहादी का अमरुत महोत्सव बना रहे हैं आजहादी के 75 साल ऐसे अवसर पर हम लोग आज देश की आजहादी के उस जंग को याद करते हुए प्रेरित हो रहे हैं लेकिन इस छात्रावास में जो बेटे बेटिया पढ़ने वाली है और आज जो 18, 20, 25 साल की उमर के हमारे नवजवान है 2047 जब देश की आजहादी के 100 साल होंगे तब ये सारे लोग देश की निरनायक भूमी का में होंगे आज आप जो संकल्प करेगे 2047 में जब आजहादी के 100 साल होंगे तब हिंदुस्तान कैसा होगा इसके संसकार ऐसी पवित्र धर्ती पर होने वाले हैं साथियो सरदार धाम का आज जिस तारीक को लोकारपन हो रहा है वो तारीक जितनी अहम है उतना ही बड़ा उससे जुड़ा संदेश है आज 11 सितंबर यानि 9-11 है दुनिया के इतिहास की एक ऐसी तारीक जिसने मानवता पर प्रहार के लिए भी जाना जाता है लेकिन इसी तारीक ने पूरे विश्व को काफी कुछ सिखाया भी एक सदी पहले ये 11 सितंबर 1893 का ही दिन था जब शिकागो में विश्व धर्म संसत का आयोजन हुआ था आज के ही दिन स्वामी विवेखानन ने उस वैश्विक मंच पर खड़े होकर दुनिया को भारत के मानविय मुल्यों से परिचित कराया था आज दुनिया ये मैसूस कर रही है कि 9-11 जैसी वो त्रास्दी भी जिसे भी 20 साल हुए हैं त्रास्दियों का स्थाई समाधान मानवता के उनी मुल्यों से ही होगा एक और हमें इन आतं की घटनाओं के सबक को याद रखना होगा तो साथ ही मानविय मुल्यों के लिए पूरी आस्ता के साथ प्रयास भी करते रहना होगा साथियों आज 11 सितंबर को एक और बड़ा आउसर है आज भारत के महान विद्वान दार्शनीक और स्वातंत्र सेनानी सुप्रमन्यम भारती जी की सोवी पुन्यती थी है सरदार साहब जिस एक एक भारत स्वेश्ट भारत का विजन लेकर चलते थे वही दर्शन महा कभी भारती की तमिल लेखनी में पूरी दुव्यता से निखरता रहा है जब वो कहते थे कि हिमालय हमारा है तमिल लाड़ु में रहते थे और सोच कैसी और वो कहते थे हिमालय हमारा है जब वो कहते थे कि गंगा की ऐसी धारा और कहां मिलेगी जब वो उपनी शदों की महमा का वर्णन करते थे, तो भारत की एकता को, भारत की स्रेश्ठता को और भव्यता देते थे। को नई उर्जा दी, नई दिशा दी है। साथियों, आज इस अउसर पर मैं एक महत्वपुन गोशना भी कर रहा हूं। बनारस हिंदु उनिवर्सिटी में सुप्रमण्यम भारतीची के नाम से एक चैर स्थापित करने का मिलने किया गया है। तमिल स्टडीज, तमिल भाषा समर्द्य भाषा है, विश्वकी सबसे पुरातन भाषा है, और हम सभी हिंदुस्तान्यों के लिए गर्व की बात है। तमिल स्टडीज पर सुप्रमण्यम भारती चैर बनारस हिंदु उनिवर्सिटी बीए चुके फेकल्टी आप आर्ट्स में स्थापित होगी। ये विद्यार्थियों को, रिसर्थ फैलोज को उस भव्य भारत के निर्मान में जुटे रहने की निरंतर प्रेणिया देगी, जिसका सपना भारती जी ने देखा था। साथियों, सुप्रमनियम भारती जी हमेशा भारत की एकता पर, मानव मात्र की एकता पर विशेद बल देते थे। उनका ये आदर्श भारत के विचार और दर्शन का अभिन हिस्सा है। हमारे यहां पावरानिक काल के ददीच और कर्ण जैसे दानवीर हो या मद्यकाल में महराज हर्सवर्दन जैसे महापूर्श सेवा के लिए सर्वस्व अर्पन करने की इस परंपरा से भारत आज भी प्रेणा लेता है। यह एक तरह से एक ऐसा जीवन मंत्र हैं जो हमें सिखाता है कि हम जितना जहां से ले उससे कई गुना वापस कर दे। हमने जो कुछ भी पाया है वो इसी धर्ती से पाया है। हमने जो भी प्रगती की है वो इसी समाज के बीच की है, समाज की वज़से की है। इसलिए जो हमें मिला है वो केवल हमारा नहीं है, वो हमारे समाज का भी है, हमारे देश का भी है। जो समाज का है, वो हम समाज को लोटाते हैं और समाज उसे कई गुना करके फिर हमें और हमारी अगली पीडियों को वापस दे देता है। ये कि ऐसा उर्जा चक्र है, ऐसा एनर्जी साइकल है, जो हर एक प्रयास के साथ तेज होता जाता है। आज आप इसी उर्जा चक्र को और गती दे रहे हैं। साथियों, जब हम समाज के लोगे कोई संकल्प लेते हैं, तो उसकी सिद्धी के लिए समाज ही हमें सामर्थे देता है। इसलिए आज एक ऐसे कालखन में, जब हम आजाती का अमर्थ महोच्व मना रहे हैं, तो देश ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के साथ, सबका प्रयास का मंत्र दिया है। गुजरात तो अतीत से लेकर आज तक साजा प्रयासों की ही धर्ती रही है। आजाती की लड़ाई में गांदी जी ने यही से दांडी याता की शुरुवात की थी, तो आज भी आजाती के लिए देश के एक जूट प्रयासों का वो प्रतीख है, प्रेरणा है। इसी तरह खेड़ा अंदोलन में सरदार पटेल के नेतृत्व में किसान, नवजवान, गरीब एक जूटता ने अंग्रेजी हकुमत को जुकने पर मजबूर कर दिया था। वो प्रेरणा, वो उर्जा, आज भी गुजरात की धर्ती पर सरदार साथ की गगन चुम्बी प्रतिमा, स्टेची अफ यूनिटी के रूप में हमारे सामने खड़ी है। कौन बुल सकता है कि जब स्टेची अफ यूनिटी का विचार गुजरात ने सामने रखा था, तो किस तरह पूरा देश इस प्रयास का हिस्सा बन गया था। तब देश के कोने कोने से किसानों ने लोहा भेजा था। ये प्रतिमा आज पूरे देश की एक जुड़ता की, एक जुड़ प्रयासों की एक प्रेणा स्थली है, प्रतीक है। भाई और बैनों, सहकार से सबलता की जो रुप्रेखा गुजरात ने पेश की, उनमें देश साजी दरी भी बना और आज देश को उसका लाब भी मिल रहा है। मुझे खुशी है कि सरदार डाम ट्रस्त ने भी सामोहिक प्रयासों से अपने लिए अपने पांच और दस सालों के लक्ष तै किये हैं। आज देश भी अपनी आज़ादी के सो सालों के सपनों को पूरा करने के लिए ऐसे ही लक्षों को लेकर आगे बढ़ रहा है। सरकार में अब एक अलग सहकारिता मंत्राले का गठन भी किया गया है। किसानों नवजवानों को सहकार की शक्ती का पुरा-पुरा लाब मिल सके इसके लिए जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। समाज के जो वर्ग जो लोग पीछे छुट गए हैं। उन्हें आगे लाने के लिए सतत प्रयास हो रहा है। आज एक और दलीतों पिछणों के अधिकारों के लिए जिम्मेवारी के साथ अनेक काम हो रहे हैं। तो वहीं आर्थिक आधार पर पीछड गए समर्ण समाज के लोगों को भी दस प्रतिशत आरक्षन दिया गया है। इन नित्यों का ही परणाम है कि आज समाज में एक नया आत्म विश्वात पैदा हो रहा है। साथियों हमारे यहां कहा जाता है सत विद्या यदी का चिंता वरा कोदर पूर रहें। अर्थात जिसके पास विद्या है ज्ञान और कौशल है उसे अपनी आजीविका के लिए जीवन की प्रगति के लिए चिंता नहीं करनी पड़ती। सक्षम व्यक्ति अपनी प्रगति के लिए खुद ही रास्ते बनाता है। मुझे खुशी है कि सर्दा, डाम, ट्रस्त द्वारा शिक्षा और कौशल पर बहुत जोर दिया जा रहा है। हमारी नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती का भी इस बात पर विशेश फोकस है कि हमारी शिक्षा कौशल बढ़ाने वाली होनी चाहिए। भविश में मार्केट में कैसी स्कील की डिमांड होगी। फ्यूचर वर्ल में लीड करने के लिए हमारे युवाओं को क्या कुछ चाहिए होगा। राष्ट्रिय शिक्षा नीती स्टूडेंट्स को सुरुवात से ही इन ग्लोबल रियालिटी के लिए तयार करेगी। आज स्कील इंडिया मिशन भी देश की बड़ी प्रात्विक्ता है। इस मिशन के तहट लाखों युवाओं को अलग अलग स्कील सिखने का अउसर मिला है। वो आत्म निर्वर बन रहे हैं। नेशनल एपरेंटिशिप प्रमोशन स्कीम के तहट युवाओं को पढ़ाई के साथ साथ स्कील डवलप्मेंट का अउसर भी मिल रहा है। और उनकी आमदनी भी हो रही है। मानव कल्यान योजना और ऐसी ही दुसरी अनेकों योजनाओं के जरिये गुजरात खुद भी इस दिशा में तेजी से प्रयास कर रहा है। और इसके लिए मैं गुजरात सरकार को बहुत-बहुत बधाई भी देता हूँ। कई सानों के लगातार प्रयासों का परिणाम है कि गुजरात में आज जहां एक और स्कुल ड्रॉप आउट रेट एक प्रतिशत से भी कम हो गया है, वही अलग-अलग योजनाओं में लाखों युवाओं को स्किल डवलप्मेंट के जरिये नया भविश्य मिल रहा है। गुजरात के युवाओं में एंट्रप्रिनर्शिप तो स्वाभावी की होती हैं, स्टार्ट अप इंडिया जैसे अभियान से आज गुजरात के युवाओं के इस प्रतिभा को एक नया इको सिस स्टिम मिल रहा है। मुझे बताया गया है कि सरदार दाम ट्रस्ट भी हमारे युवाओं को ग्लोबल बिजनेस से जोडने के लिए कई प्रयास कर रहा है। वाइपरन गुजरात समीट के जरिये जो शुरुवात कभी गुजरात ने की थी ग्लोबल पाटिदार बिजनेस सम उन लक्षों को आगे बढ़ाएगी। पाटिदार समाज की तो पहचानी रही है। यह जहां कहीं भी जाते हैं वहां के व्यापार को नई पहचान दे देते हैं। आपका यह हुनर अब गुजरात और देश में नहीं पूरी दुनिया में पहचाना जाने लगा है। लेकिन पाटिदार समाज की एक और भी बड़ी खुबी है। यह कहीं भी रहे भारत का हित आपके लिए सर्वो पर ही रहता है। आपने देश की आर्थिक उन्नति में जो योगदान दिया है वो अध्बूत है और प्रेणादाई भी है। साथियों कठिन से कठिन समय हो। जब समय के साथ काम किया जाये तो परिणाम भी मिलते ही है। कोरोना की महामारी आई पुरी दुनिया की अर्थ ववस्ता पर आँच आई बारत पर भी इसका काफी असर हुा आया। लेकिन हमारी अर्थे बवस्ता महामारी के कारण जितना ठहरी थी उससे ज़्यादा स्पीड से रीकवर कर रही है जब बड़ी-बड़ी economies डिफेंस में थी तब हम reforms कर रहे थे जब global supply chains disrupt हो रही थी तो हमने नए हालातों को भारत के पश्मे मोड़ने के लिए PLI स्किम शुरू की अभी PLI स्किम को टेक्स्ट्राइल सेक्टर के लिए बढ़ाने का फैसला भी लिया गया है इसका बहुत बड़ा लाप देश के टेक्स्ट्राइल सेक्टर को सूरज जैसे शहरों को होगा साथ्यों 21 सदी में भारत के पास अवसरों की कमी नहीं है हमें खुद को ग्लोबल रीडर के रूप में देखना है अपना सर्वस्रेश्ट देना है और सर्वस्रेश्ट करना भी है मुझे पूरा भरोसा है कि देश की प्रगति में गुजरात का जो योगदान रहा है उसे हम अब और ससक्त रुप में सामने लाएंगे हमारे प्रयास न केवल हमारे समाज को नहीं उंचाई देंगे बलकि देश को भी विकास की बुलंदी पर लेकर जाएंगे इनी शुपकामनाओ के साथ आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद आप सबने खुपकुप शुपकामनाओ आप जो